हरनी की आँखों के सामने आया सभी के लिए ईशान के दिल में छुपा हुआ प्यार और यहीं पर आएगा सीरियल Ghum Hai Kisi Ke Pyaar Mein में ज़बरदस्त ट्रैक। जी हाँ दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ रीवा सभी को नीचा दिखाने के लिए जानबूझ के हरनी से मिलने का बहाना करके ईशान को अपने साथ सभी के घर ले आती है तो वहीं सभी ईशान सर और रीवा मैम को अपने घर के बाहर खड़ा हुआ देखकर हैरान हो जाएगी और उसे लगेगा कि वो दोनों उससे डाइवोर्स पेपर्स लेने आए हैं, जहां ईशान की नज़र सभी पर पड़ जाएगी और वो कहते हुए नज़र आएगा कि हम दोनों हरनी ताई से मिलने आए हैं और उनके हालचाल लेने आए थे। भले ही हरनी ताई मेरे साथ भोसले निवास में नहीं गई, मेरा फिर तो फ़र्ज़ बनता है कि मैं उनके हालचाल लेने यहाँ आ सकता हूँ। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में आप देखेंगे कि जहाँ सभी उन दोनों को अपने साथ घर के अंदर ले आती है और हरनी से मिल मिलवाती है, तो वहीं हरनी उनसे मिलके खुश होती है और ईशान से ही कहते हुए नज़र आने वाली है कि ईशान सर, क्या ज़रूरत थी ये सब करने की और यहाँ आने की, आप क्यों मेरे लिए इतनी परेशानियाँ उठा रहे हैं। जहाँ ईशान कह देगा कि इसमें परेशानी की कोई बात ही नहीं है, आप मेरी भी तो ताई जैसी हो और मेरा जब दिल करेगा मैं आपसे मिलने आ जाया करूँगा। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां ईशान हरनी से बात तो कर रहा होता है, लेकिन उसका पूरा ध्यान सिर्फ और सिर्फ सभी पर ही होता है, उसकी नज़रें सभी पर ही टिकी होती हैं। जहां हरनी ये सब कुछ नोटिस कर रही होती है और ईशान के चेहरे से साफ-साफ समझ आ रहा होता है कि ईशान सर कितने ज़्यादा दुखी हैं सभी के अलग हो जाने से। वो रीवा के साथ तो हैं पर उनका ध्यान पूरा का पूरा सभी पर ही है। तो वहीं हरनी अपने मन ही मन बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड हो रही होती है ये देखकर कि अगर ईशान सर रीवा से प्यार करते हैं और अब उनकी शादी भी हो जाएगी, उनके चेहरे पर कोई खुशी क्यों नहीं दिखाई दे रही है, वो इतने ज़्यादा उदास क्यों नज़र आ रहे हैं। तो वहीं दोस्तों, ईशान के दिल का हाल हरनी सुनाएगी सभी को कि कहीं ईशान सर भी तुझसे प्यार नहीं करते हैं और शायद तुझे कोई गलतफहमी हो गई हो। तो दोस्तों, और अपडेट जानने के लिए आप सब बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।